Hello everyone, this is Sujit Kumar Jha और इस लेक्चर वीडियो में मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट डिस्कशन करने जा रहा हूं और ये Electrodynamics का क्वेश्चन नंबर 148 में है। समझिएगा इस क्वेश्चन को और इसका जो सॉल्यूशन मैं बता रहा हूं, इससे जो कॉन्सेप्ट आपको प्रोवाइड करना है मुझे, उस कॉन्सेप्ट को आप अच्छे से समझिएगा। देखिए इस क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है। An air cylindrical capacitor with DC voltage 200 volt applied across it is being submerged vertically into a vessel filled with water at a velocity 5 meter per second. एक सिलिंड्रिकल कैपेसिटर को डिप किया जा रहा है पानी में 5 मीटर पर सेकेंड से, ठीक है। आगे कहीं सुनते हैं। The electrodes of the capacitor are separated by a distance 2 millimeter. The mean curvature radius of the electrode is equals to 50 millimeter. Find the current flowing in the case along the lead wire if d is much lesser than radius. D का वैल्यू बहुत ज़्यादा स्मॉल लेकर के चलना है, ठीक है। वैसे d का वैल्यू दे रखे हैं 2 मिलीमीटर। देखिए क्या होता है ना, इसमें सबसे पहला सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट ये है, चाहे सिलेंड्रिकल कैपेसिटर हो या स्फेरिकल कैपेसिटर हो, यदि सिलेंडर, दो सिलेंडर से सिलेंड्रिकल कैपेसिटर बनता है, पता है आपको, यदि दोनों सिलेंडर के बीच में गैप जो होता है वो यदि बहुत ज्यादा छोटा हो तो cylindrical capacitor parallel plate capacitor की तरह बिहेव करता है। पहला कॉन्सेप्ट, पहला बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ठीक है ना। चाहे स्फेरिकल कैपेसिटर है और दो स्फीयर के बीच में, दो स्फीयर से बनता है स्फेरिकल कैपेसिटर, यदि दो स्फीयर के बीच में सेपरेशन बहुत छोटा है तो वो स्फेरिकल कैपेसिटर भी पैरेलल प्लेट कैपेसिटर की तरह बिहेव करेगा। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। कुछ लोगों को लग रहा होगा ऐसे कैसे हो सकता है, ठीक है, मैं आपको प्रूफ करके बता देता हूं। वैसे तो जरूरी नहीं है सीधा यही चीज मान के हम लोग इस क्वेश्चन को बढ़ सकते हैं, लेकिन मैं प्रूफ करके आपको बताता हूं कि किस तरीके से सिलिंड्रिकल कैपेसिटर में सिलेंडर के बीच में गैप यदि बहुत छोटा हो तो उसका बिहेवियर पैरेलल प्लेट कैपेसिटर की तरह होता है, ठीक है। देखिएगा, जैसे हम लोग सिलेंड्रिकल कैपेसिटर के बारे में देखते हैं, ये सिलेंड्रिकल कैपेसिटर रहा, इसमें दो सिलेंडर है, एक का रेडियस are one है, दूसरे का रेडियस are to है, है ना। तो इसका कैपेसिटी का वैल्यू कितने के बराबर होता है, क्या आप बता सकते हैं? इसका कैपेसिटी हो जाता है 2 pi epsilon naught L by ln R two by R one, ऐसा कुछ होता है, ठीक है। अब देखिए एक पॉइंट और, लॉन वन प्लस एक्स का जो वैल्यू होता है वो x minus x square by two इस तरीके से होता है। इसका मतलब यदि x बहुत ज़्यादा छोटा हो, x यदि नेग्लिजिबल हो तो x square तो नेग्लेक्ट किया जा सकता है, इतना ज़्यादा छोटा हो जाएगा। तो लॉन if x is बहुत छोटा, x यदि वेरी स्मॉल हो Very small, tends to zero. If x is very small then ln 1 plus x, then ln 1 plus x is nearly equals to x. ठीक है, ln 1 plus x को आप क्या लिख सकते हो, x लिख सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, 2 pi epsilon naught L by ln R two by R one है ना यहाँ पे। अब क्या लिख सकते हो, are to को क्या लिख सकते हो, आर वन प्लस डी लिख देते हैं बाई आर वन। डी जो है इसके बीच का सेपरेशन है, दो प्लेट के बीच में, दो सिलेंडर के बीच में जो गैप है वही डी दिया हुआ है। ठीक है, तो अब इसको क्या लिखा जा सकता है, 2 pi epsilon naught L by ln 1 plus D by R, D by R one है ना। तो इस कैपेसिटी को कितना लिखा जा सकता है, 2 pi epsilon naught L by 1 plus D by R one को क्या लिख सकते हैं, डी बाई आर वन। आप ऐसे भी समझ सकते हो, लॉन 1 का वैल्यू 0, तो लॉन 1 प्लस एक्स, यदि एक्स बहुत छोटा है तो लॉन 1 प्लस एक्स का वैल्यू अप्रॉक्सीमेट एक्स के भी, के ही बराबर होगा। आप इस तरीके से भी समझ सकते हो। तो ये क्या हो जाएगा भाई, डी बाई आर वन के बराबर हो जाएगा। ठीक है, डी बाई आर वन के बराबर जैसे ही हुआ तो ये हो गया 2 pi epsilon naught L R one by D. 2 pi R L ये एरिया होता है सिलेंडर का एरिया, तो कैपेसिटी का वैल्यू यहां से कितने के बराबर आ रहा है बताइए, 2 pi R L epsilon naught A by D, ये आ गया कैपेसिटी। और ये कैपेसिटी कितना किसका होता है, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर का। तो देख सकते हैं आप, एक सिलेंड्रिकल कैपेसिटर के बीच में, सिलेंडर के बीच में यदि गैप बहुत कम है तो वो एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर की तरह बिहेव करता है। स्फेरिकल कैपेसिटर के लिए भी मैं बता देता हूं, वैसे जरूरत तो है नहीं, सिलेंड्रिकल कैपेसिटर की बात हो रही है, लेकिन आपके कॉन्सेप्ट के लिए मैं बता रहा हूं। देखिए, जब स्फेरिकल, जब स्फेयर, स्फेरिकल कैपेसिटर की बात होती है, मान लेते हैं इसका रेडियस आर वन है, इसका रेडियस are to है, तो कैपेसिटी का वैल्यू आप कितना लिखते हैं, इस केस में कैपेसिटी का वैल्यू कितना लिखा जाता है, ठीक है, इस केस में कैपेसिटी का वैल्यू जो लिखा जाता है, सी का वैल्यू कितने के बराबर हो जाता है, 4 pi epsilon naught R two minus R one by 4 pi epsilon naught R one R two by R two minus R one, ये हो जाता है, होता है ना। स्फेरिकल कैपेसिटर में कैपेसिटी को कितना लिखते हैं, 2 pi epsilon naught R one into R two by R two minus R one. R two इसके बीच का जो गैप है वो डी दिया हुआ है, वो कितना दिया हुआ है, डी। ठीक है, मतलब R two minus R one क्या हो गया, डी। तो अब और आर वन are to क्या है, नियरली इक्वल है, तो आप इस कैपेसिटी को क्या लिख सकते हैं, कितने के बराबर हो जाएगा, epsilon naught 4 pi R one R two by R two minus R one को आपने डी लिख दिया, और R one R two nearly equal है तो ये 4 पाई आर स्क्वायर के बराबर हो जाएगा। तो कैपेसिटी इसका कितने के बराबर हो जाएगा बताइए, सी का वैल्यू हो जाएगा Epsilon naught four pi R square by D, तो epsilon naught A by D आ रहा है ना। मतलब इस स्फेरिकल कैपेसिटर का भी कैपेसिटी वैसा ही आ रहा है जैसा कि पैरेलल प्लेट कैपेसिटर का होता है। तो यदि प्लेट्स के बीच में सेपरेशन बहुत कम हो तो चाहे वो सिलेंड्रिकल कैपेसिटर हो चाहे वो स्फेरिकल कैपेसिटर हो, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर की तरह बिहेव करेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था। अब आगे बढ़ते हैं और इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। देखिएगा, देखिए अब क्या है कि जैसे ये सिलेंड्रिकल कैपेसिटर हो गया है ना, ये सिलेंड्रिकल कैपेसिटर हो गया, इसमें वाटर मान लेते हैं कि एक्स लेंथ ऊपर तक भर चुका है। ये कहाँ तक भर चुका है? एक्स लेंथ ऊपर तक भर चुका है। अब यहाँ से इसका लेंथ ये कितने के बराबर हो गया? एल माइनस एक्स के बराबर हो गया, जो लेंथ बच गया है। ठीक है, तो इसको कुछ ऐसा लिखा जा सकता है जैसे ये पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है, है ना, कुछ ऐसा लिखा जा सकता है। ये वो जग, ये वो वाला हो गया जिसमें अभी वाटर नहीं भरा है, और ये वो प्लेट्स हो गया जिसमें वाटर भरा हुआ है। तो इसका इक्विवेलेंट कैपेसिटी इस तरीके से आप निकाल सकते हैं। तो वाटर कहाँ तक भर चुका है? ये एक्स तक भरा हुआ है, तो इसका लेंथ को एक्स मान लेंगे, ठीक है, और इसके लेंथ को कितना मान लेंगे? एल माइनस एक्स मान लेंगे। तो इसका यदि कैपेसिटी सी वन लिखे, इसका सी टू लिखे, तो सी इक्विवेलेंट का वैल्यू कितने के बराबर आ जाएगा बताइए? C one plus C two के बराबर आ जाएगा। सी वन का वैल्यू कितने के बराबर आ जाएगा? सी वन का वैल्यू क्या आ जाएगा? Epsilon naught two pi R L. तो टू पाई आर और एल के जगह पे यहाँ पे क्या लिख देंगे? L minus X by D. इसमें वाटर नहीं है, जिसमें वाटर है उसका क्या हो जाएगा? Epsilon naught two pi R L, R X, L नहीं एक्स बाई डी। लेकिन इसमें क्या होगा? डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट मल्टीप्लाइड रहेगा। इसमें क्या मल्टीप्लाइड रहेगा? डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट बाई डी। ये हो जाएगा सी इक्विवेलेंट का वैल्यू, है ना। इसका क्या हो जाएगा? होता है ना epsilon naught A by D होता है। यदि डाइलेक्ट्रिक होता है तो K into epsilon naught A by D होता है, तो के इसका dielectric constant K into epsilon naught A by D, ठीक है। तो ये सी इक्विवेलेंट हो जाएगा। तो सी इक्विवेलेंट का वैल्यू यदि लिखें तो यहां से क्या क्या कॉमन लिया जा सकता है? Two pi R by D epsilon naught, ये कॉमन लिया जा सकता है। तो टू पाई यहां से सी इक्विवेलेंट में two pi epsilon naught R by D को कॉमन कर लिया जाए तो कितना बचेगा भाई, L minus X plus K X, ऐसा कुछ बच जाएगा। ये सी इक्विवेलेंट हो गया, ठीक है। तो Q equal to क्या होता है, सी वी। तो यहां से चार्ज का इक्वेशन क्या आ जाएगा, C के जगह पे हम लोग ये यूज कर लेंगे, तो क्या हो जाएगा two pi epsilon naught R V, ये V potential है। वाटर जिस स्पीड से जा रहा है उसको U assume करके चलते हैं, क्योंकि V और V वहां पर क्या हो जाएगा, मैच कर जाएगा। तो वाटर जिस स्पीड से जा रहा है उसको V assume करके चलते हैं। क्वेश्चन में इसको V लिया हुआ है, पोटेंशियल को भी V लिया हुआ है, तो वहां पे मैच कर जाएगा ना, इसलिए इसको U ले लेते हैं। डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट को हम लोग K लेकर के बनाते हैं, बुक में अपसाइलन लेकर के बनाएगा, वो आप अपना देख लीजिएगा। तो Q का वैल्यू क्या कितने के बराबर हो गया, two pi epsilon naught R into V, two pi epsilon naught R into V into L minus X, L minus X plus K X, ऐसा कुछ हो जाएगा, ठीक है। अब क्या करते हैं, डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं, क्योंकि आपको करंट कैलकुलेट करना है। तो करंट का वैल्यू क्या होता है, D Q by D T. तो आप इसको डिफ्रेंशिएट कर दो, तो ये कितने, ये सब तो कांस्टेंट है ना भाई, तो ये कांस्टेंट है, तो ये क्या आ जाएगा, two pi epsilon naught R V by D, length constant है, इसका डिफ्रेंशिएशन जीरो, एक्स का differentiation minus d x by d t plus K d x by d t, कुछ ऐसा आ जाएगा, आ जाएगा ना। D x by D T को हम लोग यू लेकर के चले हैं, तो आ गया करंट का इक्वेशन आ गया two pi epsilon naught R V U by D one my K minus one, K minus one, ये आ गया करंट का साफ सुथरा इक्वेशन। और इस तरीके से ये क्वेश्चन बन चुका है। आप जरूर रिव्यू दीजिएगा, बताइएगा कि आपको कितना अच्छा से समझ में आया ये कॉन्सेप्ट, जो भी मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ यूट्यूब पे आपको कितना फ़ायदा प्रोवाइड कर रहा है, ये जरूर बताइएगा आप। Thank you.